नमस्कार मैं हूँ वैभवनाज शर्मा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन मित्रो आज हम लोग चर्चा करेंगे कि अगर कोई पुराना रोक कोई बीमारी हो उससे आप आप या आपके परिवार का कोई व्यक्ति कोई परिजन ग्रसित हो पीडित हो परिशान हो तो उससे मुक्ति के लिए आप क्या उपाय खुद के लिए कर सकते हैं या किसी और के लि लिया जा सकता है वो तिथी चाहे सोमवार की हो चाहे प्रदोश की हो या जो महीने में पढ़ने वाला मास शिवरात्री है महा शिवरात्री है किसी भी तिथी में आप इसका लाब ले सकते हैं सावन का तो पूरा का पूरा महीना ही महादेव का होता है उसमें तो आप शिलनेस इस्टील का तांबे और इस्टील के पात्र को छोड़ करके अगर अच्छा होगा कि पीतल या फिर मिट्टी का पात्र आप लेंगे तो आपको फायदा मिलेगा आपको ध्यान रखना है तांबा और इस्टील का प्रयोग नहीं करना है अभिशेक करते समय ओम जुमसह मंत्र का जाप आप निरंतर करते रहें इसके बाद भगवान शिव से रोग निवारण के लिए प्रार्थना करें और प्रतियक सोमवार को रात में सवा नौ बजे के बाद गाय के सवा पाव कच्चे दूद से भगवान शिव का अभिशेक करें अभिशेक का संकल्प करें इस उपाय से बीमारी ठीक होने लगती है और रोगी व्यक्ति को रोग में चमतकारी रूप से लाब मिलता है तो मित्रों आशा करता हूं कि यह उपाय आप अपने लिए या आपने किसी निकट परिजन के लिए अवश्य करके लाब लेंगे आप सभी से आग रहे कि जब भी आप जटिल समस्या हो या भाग्ये बाधा हो व्यापार नौकरी शादी की समस्या करियर की चिंता हो या वैवायक जीवन में हो सुक्का भाब पाये अपनी समस्त जोतिश्य तथा वास्तु समस्याओं का सरल चमतकारी प्रभाव शाली समाधान एक जानमाना और विश्वस्तिय नाप आचारे पंडित श्री वैभवनाथ शर्माजी काशी के 400 वर्ष पुराने प्रतिश्ट्रे और अंतर राष्ट्रे ख्याती प्राव राज जोतिशी परिवार की आठवी बिड़ी के जोतिशी और वास्तु शास्त्री आचारे पंडित श्री वैभवनाथ शर्माजी के द्वारा व्यक्तिकर या फिर फोन पर अपॉंट्पेट लेने के लिए कॉल करें 9818-300146-9990724131 या फिर इमेल करें sharma.webhub at the rate gbill.com